हलो दोस्तों आप लोग का स्वागत है गल्फ आइडिया चैनल में अगर आप इस दुनिया की खबरों से हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों कतर सरकार के तरफ से एक नया अपडेट जारी हुआ है अगर कोई कतर से बाहर होते थे तो अगर आप कोई भी वैक्सिन लिया है तो आपको एतराज एप में डारेक्ट स्टेटस हो नहीं करता था कि आप वैक्सिन लिया है कि नहीं लिया है इसे एक्टिवेट करने के लिए दोस्तों आपको कतर आना पड़ता था तब आपको एक दोस्तों विकत का सामने करना पड़ेगा दोस्तों आपको सिंपल यह करना है कि अगर आप कतर के बाहर है तो आपको कैसे गोल्डेन फ्रेम का जो एक्टिवेट कर सकते हैं सबसे पहले आपको www.ehteraz.gov.qa पर जाना है फिर दोस्तों इसमें आपको एक एकाउंट बनाना इसमें आपको क्लिक करना है जो की निए अकाउंट करके कुछ लिखा होगा फिर दोस्तों यह जब आपन हो जाएगी तो आपको सबसे पहले दोस्तों जब अपना एकाउंट बनाएंगे तो सबसे पहले जो भी वैक्सीन आप लिए है यह वैक्सीन कतर सरका के तरफ से approved है तो यह आपका form वहाँ पे successfully submitted होगा कतर सरकार ने जो जो वैक्सिन दोस्तो एप्रूवल दिया सबसे पहले पी-फाइजर, BioNTech, Moderna, AstraZeneca, Janssen, Sinopharm, Sinovac, Sputnik V, Covaxin दोस्तों मैंने जिदना भी नाम लिया वैक्सिन का यह सारी वैक्सिन जो है दोस्तों वो कतर सरकार के तरफ से approved कर दिया गया अगर आप कोई भी देश में है तो इस वीडियो को फिर से देखे रिपिट करें ताकि मैं जो नाम लिया हूँ वैक्सिन का उस वैक्सिन यही वैक्सिन आपको upload करना है जो कतर सरकार का जो form है उसमें फिर दोस्तों जब यह सारा डिटल आपको सब्मिट कर देंगे नाम बगैरा जो भी आपको कौन सा वैक्सिन लिया है तो आपको हैल्थ मिनिस्ट्री के तरफ से यह फॉर्म को चेक किया जाएगा कि यह जो आपने डिटल भरा यह सही है कि नहीं अगर आपका फॉर्म सभी पाई जाएगा तो आपका जो गॉल आप में होता था लेकिन आप आप किस आप किसी भी देश में है तो आप एहतराद एप में कोई भी देश से अपना फॉर्म भर सकते हैं और अपना गॉर्डन फाइबर जो स्टेटास है वो एक्टिवेट हो जाएगा दोस्तों मैं आपको एक खुसखपरी ये बता दू कि 28 फ चैनल शुरूज नहीं अप्डिक देना चाहते हैं तो अभी आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें